Cyber law and IT Act 2000 section 66B receiving stolen computer or computational device यदि आपने कोई भी चोरी का computer या फिर कोई भी device computational होनी चाहिए वो यदि आपने कोई भी purchase या खरीदा है आपने तो उसके लिए आप पर सजा हो सकती है और वो section 66 के तहत तो बस अब बात करते हैं इसके example के बारे में यदि आप कोई smartphone या फिर device या फिर computer second hand ढूंड रहे हो for example OLX या फिर किसी और platform पर यदि वहाँ पर से आपने कोई computer आपने खरीदा या फिर कोई भी device आपने खरीदी तो यदि वो device आपका चोरी का माल है तो आप पर एक कानून लागू किया जा सकता है और वो है section 66 B तो बस इस वीडियो में इतना ही thank you so much to stay with me and I'll see you in the next one एक मिंट अगला topic रहेगा using password of another person